भारत माता की, भारत माता की, इनकलाथ बंदे। कैसे हैं आप सब लोग? आप सब को आपके छोटे भाई, आपके बेटे का नमशकार, सब को मेरी राम राम सत्स्रियकाल। दोस्तों, आज मैं आपसे मिलने के लिए दिल्ली से आया हूँ, हमारे भाई कुल्दीब जी के लिए प्रचार करने के लिए, इन लोगों ने पांच महीने मेरे को जेल में डाल दी, आपको पता होगा। जेल से छूटके मैं आप लोगों के बीच में आ रहा हूँ, मेरा कसूर क्या था, दस साल से दिल्ली में मुख्यमंत्री के तोर पे दिल्ली के लोगों की सेवा कर रहा हूँ, पूरी इमानदारी के साथ दिल्ली में सरकार चलाई, मैं आपसे पूछता हूँ, पूरे देश म में दो राज्जे हैं बस जहां बिजली फ्री में मिलती है और 24 घंटे मिलती है दिल्ली और पंजाब मैं आप से पूछ और सबसे महंगी बिजली का मिलती है हर्याने में गुजरात में उत्तर प्रदे जाजा इनकी सरकारें है बीजेपी की वहाँ वहाँ सबसे महंगी बिजली है सस्ती बिजली देने वाला फ्री बिजली देने वाला चोर है की महंगी बिजली देने वाला चोर है दस साल मैंने दिल्ली के अंदर अच्छे शानदार स्कूल बनाए शिक्षा माफिया का खात्मा किया पानी फ्री कर दिया बिजली फ्री कर दी लोगों के लिए अच्छे सडके बनाई शानदार महला क्लिनिक बनाई ये अस्पिताल बनाए कहते हैं केजरी वाल चोर है इन्होंने मेरे को एक फरजी केस करके ये मेरी इमानदारी से डरते हैं इनका मकसद था केजरी वाल पे कीचड भेंको केजरी वाल पे लांचन लगाओ केजरी वाल को जेल भेज दो तो जनता को लगेगा कुछ करा होगा केजरी वाल ने आज मैं निकल के जब आया जेल से पूरी दिल्ली वाले कह रहे हैं केजरी वाल कट्टरी मानदार है पूरी दुनिया में कोई नहीं मानता केजरी वाल चोग रहा है मैंने इस्तीफा दे दिया मैंने दिल्ली की जंता को कहा कि अगर तुम मानते हो केजरी वाली मांदार है तो मेरे को वोट देना दुबारा वोट दोगे तबी कुर्सी पे बैटूंगा नहीं तो सीम को इन्होंने जेल मेरे को तोड़ने की कोशिश करी तरह तरह से यातनाएं दी मेरी दवाईयां बंद कर दी बताओ शुगर का मरीजू मैं इनसुलिन लेता हूँ इनसुलिन बंद कर दिया हैं नोगोंने मेरी किडनी खराब हो जाती हमको कोट जाके कोट से परमिशन लेनी मेरी दवाईयां बंद कर दी तरह तरह से मानसिक तरीके से तरह तरह से इनोंने ये मेरे कोट तोड़ना चाते थे बार-बार कहते थे बाजपा में आजाओ एंडिये में आजाओ भाजपा में इनको यह निपता मैं हर्याने काँँ तूम तूम किसी को भी तोड़ सकते हैं और हर्याने वाले को नहीं तोड़ सकते हैं हे कि नहीं है हर्याने का हूँ rivalry मैं टूटा नहीं provinces पांच महीने बाद जेल से छूट के आपके बीच में आ रहा हूँ और मुझे फक्र है कि मैं हर्याने का छोड़ा हूँ पूरे देश में नहीं पूरी दुनिया के अंदर हर्याना का नाम रोशन किया है हर्याने से पढ़ लिख के निकलने के बाद आपके लड़के ने आपके छोटे भाई ने आपके बेटे ने दिल्ली में सरकार बना ली पंजाब में सरकार बना ली और आज दिल्ली और पंजाब के अंदर जो काम हो रहे हैं आजादी के बाद 75 साल में किसी पार्टी की सरकार ने उस किसम के काम नहीं किये 24 घंटे बिजली कर दी फ्री बिजली कर दी आपकी भी बिजली फ्री कर दूँगा आपकी भी बिजली ये पार्टिया नहीं करने वाली आपकी भी बिजली फ्री कर दूँगा आज लोग मेरे से पूछते हैं आपकी सरकार बन रही है क्या मैं कहता हूं हमारे बिना भी सरकार नहीं बन रही है आज हर्याने के आपके जो भी सरकार बनेगी उससे मेरा काम है मेरी जिम्मेदारी आपकी बिजली फ्री कराना बिजली फ्री करा दूँगा जैसे दिल्ली में कराई आपके ने शांदार मोहला क्लिनिक आपके घर में कोई इलाज कोई बिमार होगा इलाज की चिंता मत करना महला क्लिनिक बनाएंगे, शामदार हस्पताल बनाएंगे, सारे काम करेंगे, जो दिल्ली और पंजाब में करें, और हाथ कंगन को कार से, पंजाब तो यह यह बगल में है, जाके पूछ लेना, दिल्ली में आपके रिष्टेदार होंगे, फोन करके पूछ लेना, बिजली फ से जरूरी तो है डबवाली के ऊपर एक परिवार का कपजा हो गया हो एक नहीं है एक परिवार ने कपजा कर लिया उसी परिवार का बेटा इस पार्टी से त्पिश्कट हुआ दूसरा बेट आई स्पोनी से हदिए जिसको वॉट दे दो डिकेट और खोलानर में उससे मुट्ट стор कि नहीं चाहिए के ऐब है है मुट्टि दिलाएंगे कि इस प्रइवार से मुट्टि नहीं ऐट को वॉट देन इस बार यार कुलदीब जी को भारी मतों से ऐसे आदमी को वोट दो जो आपके बीच में रहता हो, कुलदीब जी यहींके पहले student leader रहे, फिर सरपंच रहे, फिर block summitti के leader रहे, फिर जिला परिशद में member रहे, आप ही के बीच में समाद सेवा करते हैं कोई इनके घर चला जाए रात को दो बेजे चला जाए यह आपके साथ उठके चले जाते हैं जाते हैं की नहीं जाते हैं ऐसे आदमी को वोट दो जो आपके बीच का हो ऐसे को क्यों देते हैं उनके बाप भी दादे भी पड़दादे भी राजनीती में थे अब वो उनको कोई सेवा बाव थोड़ी है उन लोगों के बनिमें उनके तो ऐसे आदमी को वोड़ दो जो ना आपका आदमी हो आपके बीच में से आया हो मैं तो बस यही कहूंगा भई आपके बीच के आदमी को वोट देना और आम आदमी पार्टी की जितनी सीटे आएंगी जितनी ताकत बढ़ेगी जो भी सरकार आएगी उससे काम करा के लाने की जिम्मेदारी मेरी होगी आज आप इतनी भारी संख्या में यहां पे आएं मेर से मिलने के लिए आपके सब के मेर को दर्शन हुए आप सब लोग का तहे दिल से मैं भारी हूँ बहुत-बहुत शुक्रिया आपका नंबर कितने नंबर पे है बटन? तीसरे नंबर पे तीन नंबर पे जाडू का बटन है जी तीन नंबर पे और लाना नंबर वन पे है भारत मता की भारत मता की